जय हिंद, जय भारत दोस्तों, आपका अपना channel electronics and mechanic study channel में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों हम आपको nimi question bank की सीरीज करवा रहे हैं। अगर दोस्तों आपने हमारी प्रीवियस अगर वीडियो नहीं देखी है तो हमारी जो प्लेलिस्ट बनी है तो आप वहां जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन घंटी को जरूर प्रेस करें। और दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर करें। तो दोस्तों चलते हैं अपने सीधे प्रश्न पर। तो पहला प्रश्न दिया गया है कि दोष में सर्किट को बाधित करने के लिए फ्यूज़ द्वारा लिया गया समय क्या है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वह है option number C is right answer, मतलब कट ऑफ गुणांक इसका राइट आंसर है। अगला प्रश्न दिया गया है, वायरिंग का ट्री सिस्टम किस स्थान पर सबसे उपयुक्त है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर डी, बहुमंजिला भवन। अगला प्रश्न दिया गया, सुरक्षित ठंडा मोड़ने के लिए पीवीसी नली का अधिकतम आकार क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, 25 एम एम। अगला प्रश्न दिया गया, होम थिएटर वायरिंग और वाप सॉरी दोस्तों पावर वायरिंग के लिए अलग वायरिंग की सिफारिश क्यों की जाती है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना है तो राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सी, यानी बिजली के व्यतिकरण से बचें। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रकाशीय परिपथ का क्या नाम है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा दोस्तों जल्दी से बताएं। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सी, यानी गोदाम प्रकाश वायरिंग। अगला प्रश्न दिया गया है, कंड्यूट को मोड़ने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो चार ऑप्शन है, इनमें से बताना है राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए, क्या है, हिकी। अगला प्रश्न दिया गया है, कि एमसीबी का विस्तार क्या है, यानी फुल फॉर्म बताना है एमसीबी का। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है जल्दी से बता। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, इसे बोलते हैं मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। अगला प्रश्न दिया गया है ईएलसीबी का उद्देश्य क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी, यानी अवशेष धारा को देखना। अगला प्रश्न दिया गया, आगत बिजली आपूर्ति में प्रदान किए गए फ्यूज कट का उद्देश्य क्या है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सॉरी दोस्तों ए, यह सुनिश्चित करने के लिए कि लाइन अतिभार नहीं है। अगला प्रश्न दिया गया है डाई स्टॉक सेट का क्या उपयोग है। तो चार ऑप्शन है, इनमें से बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सी, यानी बेलनाकार पाइप का बाह्य थ्रेड काटना। अगला प्रश्न दिया गया है सीलिंग रोज को सामग्री के किस वर्गीकरण में वर्गीकृत किया गया है। तो आपके सामने दोस्तों चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना है राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है वह है ऑप्शन नंबर ए, निर्गम सामग्री। अगला प्रश्न दिया गया है वायरिंग इंस्टॉलेशन में परिपथ का आरेख का उद्देश्य क्या है। एक बार रिपीट कर देता हूँ क्वेश्चन को, वायरिंग इंस्टॉलेशन में परिपथ आरेख का उद्देश्य क्या है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर डी, किसी विशिष्ट कार्य के लिए सर्किट का योजनाबद्ध कनेक्शन दिखाने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न दिया गया एल श्रृंखला एमसीबी के साथ कौन से विद्युत उपकरण प्रदान किए जाते हैं। तो चार ऑप्शन दिए गए, तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है option number A, general lighting. अगला प्रश्न दिया गया है घरेलू वायरिंग इंस्टॉलेशन में लूपिंग बैक लूपिंग विधि क्यों पसंद की जाती है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी, इसे बोलते हैं कोई अलग से जोड़ों का उपयोग नहीं किया जाता है।
अगला प्रश्न दिया गया है, प्रदर्शित चिन्ह एक्स क्या दर्शाता है? तो आपको एक्स जो दर्शा रहा है इसका नाम बताना है। तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए, ये दर्शाता है लिम्ब पर तारों की संख्या को दर्शाता है। अगला प्रश्न दिया गया है, वायरिंग विधि का क्या नाम है? जो दोस्तों आपके सामने ये वायरिंग दी गई है इसका नाम बताना है। आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है वो ऑप्शन नंबर बी, इसे बोलते हैं लूपिंग बैक विधि। अगला प्रश्न दिया, आरेख का क्या नाम है? तो दोस्तों आपके सामने ये आरेख दिया गया है, इसका आपको नाम बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा जल्दी से बताएं। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है वो है हमारा ऑप्शन नंबर ए, इसे सीढ़ी वायरिंग कहते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, रिले का प्रकार क्या है? तो आपके सामने ये रिले दी गई, इसका प्रकार बताना है। तो राइट कौन सा है, चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों वह है हमारा option number D is right, विद्युत चुंबकीय रिले। अगला प्रश्न दिया गया है, अर्थ दोष लूप प्रतिबाधा की गणना करें। यदि E L C B tripping current अगर 30 एम्पियर है तो आपको बताना है, तो चार ऑप्शन में से राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी, कितना होगा, सोलह सौ छाछठ ओम होगा। अगला प्रश्न दिया गया है, यह वायरिंग का प्रकार है। तो आपके सामने ये चित्र दिया गया है, इसका नाम बताना किस प्रकार की वायरिंग का प्रकार है। तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है option number B, cleat wiring है। अगला प्रश्न दिया गया है, बी आई एस के अनुसार कठोर कंड्यूट पर थ्रेड की लंबाई क्या है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी, ग्यारह एम एम से सत्ताईस एम एम। अगला प्रश्न दिया गया है, गैस टाइट विस्फोट स्थापना के लिए किस प्रकार का कंड्यूट का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों इस ऑप्शन नंबर बी, कठोर इस्पात कंड्यूट।
अगला प्रश्न दिया गया, सर्किट ब्रेकर का क्या कार्य है? तो चार ऑप्शन दिए गए ना, इसमें आप बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, इसे बोलते हैं असामान्य स्थिति में स्वचालित रूप से तोड़ना। अगला प्रश्न दिया गया है, एमसीबी में द्विधात्विक पट्टी का क्या कार्य है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा जल्दी से बताएं। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए, अतिभार से बचाना। अगला प्रश्न दिया गया, अवशिष्ट धारा सर्किट ब्रेकर द्वारा क्या सुरक्षा प्रदान की जाती है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर ए, झटके से सुरक्षा। अगला प्रश्न दिया गया, अस्थायी प्रतिष्ठानों के लिए कौन सी वायरिंग उपयुक्त है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वो है option number A, cleat wiring. अगला प्रश्न दिया गया है, वायरिंग के लूपिंग सिस्टम में फेस कंडक्टर को कहां पर लगाया जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, सॉकेट संयोजन। अगला प्रश्न दिया गया है, कितने लिंक क्लिप BIS नियमों के अनुसार कार्डबोर्ड बॉक्स में पैक किए जाते हैं? तो आपके सामने ये चार ऑप्शन है, इनमें से बताना आपको राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सी, सौ क्लिप। अगला प्रश्न दिया गया है, वायरिंग सर्किट का अनुप्रयोग क्या है? तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको बताना है राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर डी, एक लैंप उज्जवल और दो लैंप मंद संचालन। अगला प्रश्न दिया गया है, होम थिएटर वायरिंग को पावर वायरिंग के साथ नहीं चलाने का क्या कारण है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों है option number C, audio video system में विद्युत हस्तक्षेप से बचें। अगला प्रश्न दिया गया है, यदि अर्थ पाइप की लंबाई बढ़ जाती है तो अर्थ के प्रतिरोध के मान का क्या होगा? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है इसमें से राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, घटेगी।
अगला प्रश्न दिया गया है, पोर्टेबल उपकरण को संचालित करने के लिए किस प्रकार के सामान का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, निर्गत सामान। अगला प्रश्न दिया गया है, उचित कार्य और बुनियादी सुरक्षा के लिए कौन सा कुचालक आवश्यक है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर बी, कार्यात्मक कुचालक। अगला प्रश्न है, फ्यूज किस प्रकार के सामान के अंतर्गत आता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से राइट कौन सा है? तो राइट आंसर दोस्तों है ऑप्शन नंबर सी, ये क्या करता है, सुरक्षा के सामान में आता है। अगला प्रश्न दिया गया है, ईसीसी का विस्तार क्या है? तो आपके सामने चार ऑप्शन है, आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों option number B, earth connectivity conductor. अगला प्रश्न दिया गया है, हेलोजन लैंप के लिए कौन सा प्रकार एमसीबी उपयुक्त है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना है राइट कौन सा है। तो इसका जो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, एल श्रृंखला एमसीबी। अगला प्रश्न दिया गया, 300 वाट से ऊपर के लैंप के लिए किस प्रकार के लैंप धारक का उपयोग किया जाता है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट कौन सा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वह हमारा है ऑप्शन नंबर बी, गोलीय पेंच होल्डर। अगला प्रश्न दिया गया है, ए डब्ल्यू जी का विस्तार क्या है? तो चार ऑप्शन दिए गए, आपको बताना राइट कौन सा है। तो राइट आंसर दोस्तों है option number A, American wire gauge. अगला प्रश्न दिया गया बी आई एस प्रतीक का नाम क्या है? तो आपको ये सामने प्रतीक दिया गया, इसका नाम बताना है। तो आपके सामने चार ऑप्शन है, इनमें से राइट बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर दोस्तों वह हमारा option number C, intermediate switch बोलते हैं उसे। अगला प्रश्न दिया गया, आरेख का प्रकार बताना है। तो आपके सामने दोस्तों ये आरेख दिया गया है, इसका प्रकार बताना है। तो चार ऑप्शन दिए गए दोस्तों, आपको बताना करेक्ट कौन सा है।
तो राइट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए वायरिंग आरेख है। तो दोस्तों इसी के साथ हमारी ये वीडियो एंड होती है। आपको ये हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट जरूर करें। Thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत।